Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आया हूं, बिहार बोर्ड के क्लास 12 का इंग्लिश का tenth chapter India through a traveller's eyes, यानी यात्री की नज़र में भारत। ओके, आप जैसा कि जानते हैं कि बिहार बोर्ड में 100 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है, MCQ Multiple Choice Question पूछा जाता है, जिसमें 50% आंसर देना पड़ता है, यानी 50 ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देना पड़ता है। तो ये, ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, क्योंकि इस टॉपिक से हर बार एक या दो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है, यानी एक वन मार्क या टू मार्क का। तो आप इसको अगर पॉइंट वाइज याद कर लेंगे तो आपका एक या दो नंबर इससे आ जाएगा। ओके, तो ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप, अ, क्लास 12 में पढ़ते हैं, बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं या किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट हैं, अगर आपके, अ, बुक में प्रिस्क्राइब्ड है India Through a Traveller's Eyes, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट वीडियो है। ओके, ये वीडियो होने वाला है। तो हम लोग डिस्कस करते हैं पहले India Through a Traveller's Eyes है क्या चीज़। ओके, ये एक ऐसे है, याद रखेंगे, एक ऐसे है, एक निबंध है। ओके, और ये किसके द्वारा लिखा गया है? India Through a Traveller's Eyes किसके द्वारा लिखा गया है? Pearl S Buck के द्वारा लिखा गया है। तो यहाँ से क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि India Through a Traveller's, uh, Traveller's Eyes है क्या चीज़, तो ऐसे है। और किसके द्वारा लिखा गया है? तो Pearl S Buck के द्वारा लिख-, लिखा गया है। इनकी जन्म कब हुई? ओके, 26 जून यानी 26 जून 1892 में हुई, यूएसए में हुई, यानी यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में हुई। एंड डेड, और इनकी मृत्यु जो हुई, अ, 6 मार्च 1973 यूएसए, यानी मृत-, जन्म और मृत्यु कहाँ हुई? यूएसए में, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में हुई। और कब हुई जन्म? 26 जून अठारह सौ बिरानवे। और मृत्यु कब हुई? वो उन्नीस, जो है, उन्नीस, छः मार्च, सिक्स मार्च यानी छः मार्च उन्नीस सौ तिहत्तर में यूएसए में होगी। तो यहाँ से ये फिगर याद रखेंगे, जन्म और मृत्यु। ओके, नेक्स्ट देखिए, American by birth was earned in, आज was reared in China by her missionary parents. Okay, तो ये अमेरिकन थी बाय बर्थ, यानी उनका जन्म जो है, जन्म हुआ था अमेरिका में और बाय बर्थ थी। ओके, नेक्स्ट देखिए, was reared in China, China में जो है इनका रियर्ड किया गया था, यानी पालन पोषण किया गया था चाइना में by her, her, uh, missionary parent, missionary parent के द्वारा उनको जो है, उनका जो है लालन पालन यानी पोषण, पालन पोषण किया गया था। तो आपको यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि बाय बर्थ कहाँ की थी, तो अमेरिकन थी, और वो, अ, जो है कहाँ पे रियर्ड की गई। ओके, तो यहाँ आप याद रखेंगे चाइना में। और किनके द्वारा किया गया था उनका पालन पोषण, तो मिशनरी पेरेंट के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखेंगे, she taught in a Chinese university, वो कहाँ पढ़ाती थी, तो चाइनीज यूनिवर्सिटी में पढ़ाती थी। Known for travelogue and memoirs, और किसके, किसके लिए जानी जाती थी, ट्रेवलॉग। ट्रेवलॉग मीन्स होता है यात्रा के जब के लिए जानी जाती थी, यात्रा वृत्तांत के बारे में के, के लिए जानी जाती थी, क्योंकि वो बहुत ही डिफरेंट उनका शौक था, बहुत डिफरेंट डिफरेंट जो है कंट्रीज का, अ, ट्रेवल करना यानी जर्नी करना, वो अक्सर जा, जाती थी, तो इसलिए उसको उनको जाना जाता है ट्रेवलॉग के, के लिए। और एंड मेमोइर्स, मेमोइर्स का मतलब होता है, आ, किसी ख-, व्यक्ति या किसी, आ, किसी याद जो है किसी चीज़ के बारे में याद करके उसके बारे में लिखना। ओके, तो उसको कहा जाता है, आ, मेमोइर्स। नेक्स्ट देखिए, She Got Pulitzer Prize in 1932 and Nobel Prize in 1938। तो उनको जो है पुलित्जर प्राइज भी मिला और एक मिला नोबेल प्राइज। तो याद रखेंगे इसको क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। पुलित्जर प्राइज 1932 में मिला था और, और नोबेल प्राइज 1938 में मिला था। नेक्स्ट देखिए, द गॉड्स अर्थ 1931, यानी 1931 में पब्लिश हुआ था द गॉड्स अर्थ, उनका जो है एक नॉवेल है। Okay, and novel on China, okay, come my beloved with India as background. तो उन्होंने दो, उनका चीफ जो मेजर वर्क्स कह सकते हैं कि दो था, द गॉड्स अर्थ और एक था जो चाइना पर जो है एक नॉवेल है वो चाइना पर बना था, ओके, लिखी थी, और, और come my beloved with India's background था। तो यहाँ से, यहाँ से जो है ये जो पुलित्जर प्राइज या नोबेल प्राइज किसके लिए मिला था, द गॉड्स अर्थ के लिए ही मिला था। तो यहाँ से भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है कि पुलित्जर प्राइज 1932 में या नोबेल प्राइज 1938 में मिला था तो किसके लिए मिला था लिटरेचर में, तो उनको मिला था द गॉड्स अर्थ, याद रखेंगे। द नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, India through a traveller's eyes is an extract from her, her my several world. उनका एक बुक था माई सेवरल वर्ल्ड, ओके, तो उसी से एक, उसी का एक अंश है India through a traveller's eyes. तो याद रखेंगे ये कहाँ का अंश है, कहाँ से लिया गया है, टेकन फ्रॉम कहाँ से लिया गया है, तो उनका एक, उन्होंने लिखा था, लिखी थी, सॉरी, फीमेल राइटर है, याद रखेंगे, वुमेन राइटर है, यानी महिला जो है राइटर है, लेखिका है। तो माई फेवरल, माई सेवरल वर्ड से लिया गया है। नेक्स्ट देखेंगे, it is a personal record of her life, shows her love for the Indian people, poorest people. तो ये एक, एक जो है एक personal record of her life है, ये एक पर्सनल रिकॉर्ड ऑफ लाइफ है, यानी अपनी ज़िंदगी में जो है क्या क्या उसके साथ हुआ था वो रिकॉर्ड किया गया था उसके द्वारा, ओके। तो उस, वो जो है उस रिकॉर्ड में ये दिखाना चाहती है, इससे, इससे दिखाना चाहती है, यानी India through a travellers eyes से दिखा, दिखाना चाहती है, दिखाती है कि बहुत सारा प्यार है उसके लिए, और विशेषकर किसके लिए, इंडियन पुअरेस्ट पीपल, ओके, जो लिविंग इन इंडियन विलेजेस, जो इंडियन विलेजेस में रहते, रहते हैं उन, और पुअर लोग रहते हैं, गरीब लोग, गरीब लोगों से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी, ओके, वो, वो दर्शाता है, दिखाती है। नेक्स्ट देखेंगे, she, she came to India to know the young intellectuals and peasants of India, okay. तो वो इंडिया आती है, क्या आती है तो क्या, क्या देखने के लिए आती है, वो जानने के लिए आती है इंटेलेक्चुअल्स, वह यानी टाउन आती है तो टाउन के जितने सारे बुद्धिजीवी थे उसके बारे में पता लगाती है, उसके बारे में जानती है, और जितने सारे गांव, फिर गांव जाती है, विलेज जाती है, टाउन, टाउन से विलेज, तो विलेज में पीजेंट्स जो पुअर लोग रहते थे, पुअर किसान थे, पीजेंट से किसान, तो उसके बारे में वो जानने के लिए आई थी। तो यहाँ से आपको ऑब्जेक्टिव पूछा जा सकता है कि ये जो है इंडिया आई थी, क्यों आई थी, यंग इंटेलेक्चुअल के, के बारे में जानने के लिए और, और इंडियन पीजेंट्स के बारे में जानने के लिए जो इंडियन जो है विलेजेस में रहते थे। नेक्स्ट देखिए, she had an Indian family doctor. तो यहाँ से भी कई बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है कि उनको फैमिली डॉक्टर का कहाँ का था उनका, तो इंडियन था। Okay, she learn of Buddha, Lord Buddha, okay, from her father. तो यहाँ से भी कई बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है कि उन्होंने लॉर्ड बुद्धिज्म के हिस्ट्री के बारे में, जो लॉर्ड बुद्ध के बारे में कैसे जानी, कहाँ से सीखी, तो अपने पापा से सीखी। और किसके बारे में सीखी, लॉर्ड बुद्ध, बुद्धा के बारे में, क्योंकि मिशनरी पेरेंट्स थे उसके माता पिता, तो मिशनरी पेरेंट्स कहा जाता है धर्म प्रचारक को, ओके, जो प्रोपेगेट करता है रिलीजन का। नेक्स्ट देखिए, Kashmir, Kashmir was invaded by the white barbarian invaders, invaders. तो कश्मीर पर जो है हमला किया गया था, किसके द्वारा किया गया था, वाइट बारबेरियन इन्वेडर्स। बारबेरियन कहा जाता है खूंखार या जंगली को, जंगली जो आक्रमण करता थे उन्हों उनके द्वारा जो है इस पर आक्रमण किया था, कश्मीर पर किया गया था। नेक्स्ट देखिए, the Indians belong to Caucasian race. Indians belong करते हैं किससे, कोकेशियन रेस, यानी गोरी जाति के इनका कहना था, ओके, के जो है जाति से, नस्ल से जो है इंडियंस बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट देखिए, तो आपको यहाँ से भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है कि द इंडियंस बिलोंग टू, तो कोकेशियन रेस याद रखेंगे। नेक्स्ट देखिए, The worst effect of colonization was seen in the form, okay, of unemployment. यानी the worst effect जो है, मैंने व्यर्थ इफेक्ट में से होता है प्रभाव जो देखा जाता है किस पर, जो इंडियन पर देखा जाता है, तो कोनो किसका, तो कोलोनाइजेशन यानी औपनिवेशीकरण जिसको कहा जाता है हिंदी में। In seen in the form किस रूप में देखा जाता है, तो अनएम्प्लॉयमेंट। अनएम्प्लॉयमेंट इनका कहना था, Pearl S Buck का कहना था कि जो है भारतीय लोगों में जो अनएम्प्लॉयमेंट दिख, दिखता है यानी बेरोजगारी दिखती है। नेक्स्ट देखिए, next point, the the first women president of the General Assembly, यानी जनरल असेंबली की पहली जो है फर्स्ट वुमेन जो है प्रेसिडेंट कौन थी, ओके, तो कहाँ की थी, तो इंडियन जो है यूएसए में कहाँ की थी, इंडियन थी, याद रखेंगे यूएसए में first president of the General Assembly कौन थी, कहाँ की थी, तो इंडियन थी। नेक्स्ट देखिए, the young Indian intellectuals were disappointed with the English rule. Young intellectuals जो थे भारत, जो जितने भारत के इंटेलेक्चुअल्स युवा युवा बुद्धिजीवी थे, वो सब जो है भारतीय जो है रूल से, इंग्लिश रूल से, सॉरी इंग्लिश रूल से, अंग्रेजी शासन से जो है बहुत ज़्यादा क्या थे, डिसअपॉइंटेड थे। डिसअपॉइंटेड का मतलब होता है उदास, ओके, नाखुश थे। नेक्स्ट देखिए, Indians under the British rule had life span of just 25 years. तो इंडियंस का जो लाइफ स्पेन हुआ करता था, यानी ज़िंदगी की अवधि हुआ करती थी जो ब्रिटिश रूल के रूल के अंदर, ओके, तो कितना होता था उसका 25 इयर्स या होता होता था, याद रखेंगे ये फिगर। नेक्स्ट देखिए, Indian intellectuals were restless and embittered because of British rule. Indian जो इंटेलेक्चुअल्स थे, बुद्धिजीवी थे, वो वो बहुत ज़्यादा क्या थे, रेस्टलेस थे। किसके किसके वजह से, और एम्बिटर्ड थे। रेस्टलेस में से बेचैन जिसको कहते हैं, अशांत थे, और किसके वजह से थे, because of British rule, British rule के लिए के वजह से, के कारण थे। द नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the British is to be blamed for Indian poverty. Pearl S Buck कहती है कि जो इंडिया में जो गरीबी है, ओके, जो बेरोजगारी है, तो इसका इसका उसको ब्लेम करती है, ब्रिटिश को करती है, यानी ब्रिटिश सरकार को, ब्रिटिश शासन को करती है कि उसी के वजह से जो है इंडिया जो है आज गरीब है। ओके, नेक्स्ट देखिए, Pearl S Buck eats her food in Indian villages. तो वो आती है तो शहरों में घूमती है, शहर से घूमने के बाद गांव में जाती है, तो गांव में गरीब लोगों के साथ खाना खाती है। तो किससे खाती है? विथ हर हैंड्स, अपने हाथों से ही खाती है। तो यहाँ से भी कई बार ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया है। तो आई होप कि जितने सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इससे बन सकते थे उसको मैंने आपको, आपको बताने की कोशिश की है। अगर आप क्लास ट्वेल्व में पढ़ते हैं, ओके, बिहार बोर्ड के स्टूडेंट हैं, तो मैं आपके लिए जो है लिंक और, और सब चैप्टर का दे दूंगा। हर चैप्टर का दो वीडियो बनाता हूं, एक ऑब्जेक्टिव एक सब्जेक्टिव। ओके, अगर आप क्लास टेन के स्टूडेंट हैं, सी बी एस ई बोर्ड के स्टूडेंट हैं या, या एन सी ई आर टी के स्टूडेंट हैं, तो क्लास टेन का भी वीडियो बनाता हूँ इंग्लिश का। अगर, अगर आप सी बी एस ई, अगर आप, अगर आप J P S C, B P S C, U P S C या रेलवे या सी टेट, बी टेट का तैयारी कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का तैयारी कर रहे हैं, तो आपके लिए भी मैं वीडियो बनाता हूँ, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ओके, आप वहाँ से देख सकते हैं। अगर आप स्पोकन करना चाहते हैं, इंग्लिश फ्रेंकली बोलना चाहते हैं, तो स्पोकन क्लास के लिए भी मैं पार्ट वाइज वीडियो बनाता हूँ, उसका भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों को शेयर कीजिएगा, अच्छा लगेगा तो कमेंट जरूर कीजिएगा। ये हमारा पह-, ये इस चैप्टर का यानी, अ, टेंथ चैप्टर का ये ऑब्जेक्टिव वाला वीडियो है। दूसरा चैप्टर, दूसरा जो है वीडियो, इसका नेक्स्ट वीडियो आएगा सब्जेक्टिव, जितने सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं इस चैप्टर से, उसके बारे में हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। Thank you, keep watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।